रून्नीसैदपुर थानाध्यक्ष देवेंद्र प्रसाद सिंह के निलंबन को लेकर प्रखंड क्षेत्र के गंगवारा बुजुर्ग पंचायत के महसोल गांव के ग्रामीणों ने बुधवार पीड़ित राकेश शाह के घर पर एकजुट होकर सोशल डिस्टेंस व लॉकडाउन का पालन करते हुए सभी लोगों ने मास्क लगाकर थानाध्यक्ष देवेंद्र प्रसाद सिंह के विरुद्ध एक दिवसीय धरना प्रदर्शन किया, जिसमें लोगों ने थानाध्यक्ष देवेंद्र प्रसाद सिंह को लाइन हाजिर, चोरी की गई ट्रैक्टर की अविलंब बरामदगी, रात्रि गश्ती के नाम पर खाना पूर्ति बंद करो, थाने में पहुंचे पीड़ित लोगों के साथ मानवीय व्यवहार करो, शराब माफिया मुर्दाबाद, रून्नीसैदपुर के भ्रष्ट थानाध्यक्ष मुर्दाबाद सहित कई नारे लगाते रहे। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में लोजपा के प्रदेश महासचिव राजेंद्र प्रसाद शाह ने शिरकत की। कहा, अभी लॉकडाउन को लेकर पीड़ित परिवार के घर पर ही रहकर थानाध्यक्ष के विरुद्ध एस पी अनिल कुमार सिंह के द्वारा अभी कार्रवाई नहीं किए जाने पर नाराजगी व्यक्त, साथ ही कहा कि ट्रैक्टर चोरी का बारह रोज बीत गया, लेकिन आज तक ट्रैक्टर का कोई सुराग नहीं लग सका और थानाध्यक्ष देवेंद्र प्रसाद सिंह के द्वारा पीड़ित परिवार को थाना से भागने को कहा गया और प्राथमिकी दर्ज नहीं करने पर बात कही गई। उसके बाद घटना को लेकर जब मीडिया में बातें आईं तो घटना के चार दिन के बाद ट्रैक्टर चोरी की प्राथमिकी दर्ज की गई। थानाध्यक्ष सिंह का ताल्लुकात शराब माफियाओं से है, वैसे शराब माफियाओं को संरक्षण देते आ रहे हैं। यदि लॉकडाउन नहीं रहता तो रून्नीसैदपुर के एन एच सतहत्तर से लेकर कोरलहिया तक सड़क को जाम किया जाता, लेकिन सरकार के दिशा निर्देश का पालन किया जा रहा है। यदि थानाध्यक्ष को लाइन हाजिर नहीं किया गया तो चरणबद्ध होकर आंदोलन को बाध्य होगी रून्नीसैदपुर थाना क्षेत्र की जनता। मौके पर पीड़ित ट्रैक्टर मालिक राकेश शाह, जय नारायण राय, ललित शाह, पुनीत शाह, फुलदेव राउत, दिनेश महतो, लाल बाबू राउत, ठगा शाह, किशन देव महासेठ, गणेश पासवान सहित दर्जनों लोग मौजूद थे।
आज से दस दिन पूर्व राकेश शाह जी का ट्रैक्टर चोरी हो गया। वो थाने पर गया अपनी व्यथा सुनाने, एफ I R दर्ज कराने। यहाँ के निर्लज्ज थाना प्रभारी ने उनको बेरहमी से गाली देते हुए थाना से भाग जाने को कहा और एफ I R दर्ज नहीं किया और अभी तक ट्रैक्टर की बरामदगी नहीं हुई है। ए, ए क्या कौन सा राज चल रहा है रून्नीसैदपुर में? ए, ए, इसको क्या कहा जाए? जंगल राज कहा जाए कि आतंक राज कहा जाए कि पाखंड राज कहा जाए, ये समझ में नहीं आता है। आज लॉकडाउन है, नहीं तो ये रून्नीसैदपुर का आवाम एन एच सतहत्तर को रून्नीसैदपुर से लेकर कोरलहिया तक जाम कर दिया होता और अविलंब थाना प्रभारी को पेविलियन का रास्ता दिखा दिया होता। लेकिन आज आश्चर्य है कि सुशासन के राज में, श्री नीतीश कुमार जी के राज में भी आम गरीबों को न्याय नहीं मिल पा रहा है और भ्रष्ट थाना प्रभारी जो शराब माफिया से मिला हुआ है, दलालों से मिला हुआ है और रुपए का अवैध रुपए का वसूली करता है दलालों के माध्यम से, शराब माफिया से चोच में चोच मिलाता है और भले आदमी लोगों को, इंसान लोगों को थाने से भगा कर आता है। ए, ए, ए मामला है रून्नीसैदपुर का।
थाना पर गए, थाना प्रभारी केस नहीं लिया और अभद्र बात करते हुए भगा दिया गया।
और इस थाना प्रभारी के लाइन हाजिर किया जाए। अभी तो मेरा ट्रैक्टर नहीं मिला है, न कोनो कानूनी कार्रवाई हुई।
क्या covid नाइनटीन की वजह से आपकी पढ़ाई भी थम गई है? ईस्टर्न इंडिया का सबसे विश्वसनीय नाम मेंटोर्स एडुसर्व आपके लिए लाए हैं मी डिजिटल। ये सिर्फ ऑनलाइन क्लासेस नहीं है, ये है एक वर्चुअल क्लासरूम प्रोग्राम। आपको मिलेंगी क्लासरूम कोर्स की ऑलमोस्ट सारी फैसिलिटीज। अपने राज्य में ही रहकर बेहतरीन तैयारी करने के लिए मी डिजिटल से जुड़कर अपनी पढ़ाई ऑनलाइन करें और कोरोना वायरस की स्थिति सामान्य होने के बाद इसे रेगुलर क्लासरूम में कन्वर्ट कर लें। मी डिजिटल को गूगल प्ले स्टोर से आज ही फ्री डाउनलोड करें।
लेटेस्ट खबरों के लिए देखते रहिए M U Z news और ताज़ा update पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।